देखिए, बहुत अच्छी बात कही गई है कि नदी जब किनारा छोड़ देती है तब राह की चट्टान तक तोड़ देती है, और बात अगर छोटी सी दिल में चुभ जाए तो ज़िंदगी के रास्ते को मोड़ देती है। देखिए, आज है 21 अप्रैल और आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी जो PDF फाइल है इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो की PDF के लिए मिल जाएगी। और जो लोग हैं वो चैनल को Subscribe जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकॉन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस यानी कि United Nations Chinese language day कब मनाया जाता है। देखिए, ये जो दिवस है बहुत इंपॉर्टेंट है और लगभग हर साल एग्जाम में किसी न किसी परीक्षा में पूछ लेता है। तो चीनी भाषा दिवस को हम मनाते हैं 20 अप्रैल को, ये डेट याद हो गया होगा आपको आज। देखिए, जो आपका ये 20 अप्रैल का दिन यानी जो आपका संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस का दिन है, तो ये दिन कंगीजी को श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया जाता है, जिन्हें एक पौराणिक कथा के अनुसार लगभग 5000 साल पहले चीनी अक्षरों का आविष्कारक माना जाता है। देखिए, जो पहला चीनी भाषा दिवस है ये 2010 में 12 नवंबर को मनाया गया था, लेकिन 2011 के बाद से इसे हर साल 20 अप्रैल को मनाया जा रहा है। तो याद रखिएगा, 2011 के बाद से 20 अप्रैल को जो है हर साल संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस मनाया जाता है। अगला है कि हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य के बनासकांठा में 600 करोड़ रुपए की लागत से बने एक बनास डेयरी के नए परिसर और आलू प्रोसेसिंग प्लांट का हाल ही में लोकार्पण किया। तो देखिए, ये प्लेस जो आपका है ये बनारस सॉरी गुजरात में है, याद रखिएगा। देखिए, बहुत लोग बनास से बनारस समझ लेंगे, लेकिन ये बिल्कुल गलत आंसर हो जाएगा आपका। फिर याद रखिएगा, जो आपका गुजरात राज्य है, गुजरात में एक प्लेस है बनासकांठा, वहाँ पर 600 करोड़ रुपए अमाउंट भी याद रखिएगा, 600 करोड़ रुपए की लागत से बने बनास डेयरी के नए परिसर और साथ में एक आलू प्रोसेसिंग प्लांट का हाल ही में लोकार्पण किया है पीएम मोदी ने। और देखिए, आपको बता दूं, जो आपका प्रधानमंत्री कार्यालय इसने अपने स्टेटमेंट में बताया है कि जो नया डेयरी परिसर बना है इसमें प्रतिदिन 30 लाख लीटर दूध की प्रोसेसिंग हो सकेगी और रोज़ाना 80 टन जो है मक्खन, 1 लाख लीटर आइसक्रीम और 20 टन खोआ और 6 टन चॉकलेट बन सकेगी। अगला प्रश्न है कि भारतीय वायुसेना ने 19 अप्रैल 2022 को सुखोई लड़ाकू विमान से किस मिसाइल का परीक्षण किया है? तो देखिए, हाल ही में ब्रह्मोस मिसाइल का परीक्षण किया गया है सुखोई लड़ाकू विमान से 19 अप्रैल को, और इसका परीक्षण भारतीय वायुसेना ने किया है। देखिए, केंद्र सरकार ने 2016 में ब्रह्मोस के हवा से मार करने वाले सक्षम संस्करण को 40 से अधिक सुखोई लड़ाकू विमानों में जोड़ने का जो है निर्णय लिया था और उसी के लिए जो है बार बार टेस्टिंग होते रहती है। और देखिए, आपको बता दूं ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में कि ब्रह्मोस मिसाइल जो है ये भारत और रसिया ने मिलकर संयुक्त रूप से डेवलप किया है। और ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी गया है कि ब्रह्मोस मिसाइल को भारत ने किस देश के साथ मिलकर बनाया है, तो ये देश आपका रूस यानी कि रसिया है।
और देखिए जो आपकी ब्रह्मोस मिसाइल है, सबसे खास बात, इसको आप कहीं से भी दाग सकते हैं, ठीक है। इसको पनडुब्बी से दागिए, जहाज़ से दागिए, विमान से दागिए या फिर ज़मीन से लॉन्च कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये अपने टारगेट को मारने में यानी कि नष्ट करने में सक्षम है हर जगह से। अगला कि हाल ही में किसे विप्रो ने भारत का कंट्री हेड नियुक्त किया? तो देखिए हाल ही में विप्रो कंपनी के भारत के लिए कंट्री हेड बनाए गए हैं सत्य ईश्वरन। और देखिए विप्रो में शामिल होने से पहले जो आपके सत्य ईश्वरन हैं, ये के बी एम जी इंडिया में बिजनेस कंसल्टिंग और टेलीकॉम के प्रमुख मीडिया और प्रौद्योगिकी क्षेत्र के नेता थे। और देखिए विप्रो कंपनी के बारे में चार पांच पॉइंट है, जान लीजिए इसको। देखिए विप्रो कंपनी के सीईओ हैं थियरी डेलापोर्ट और इसके संस्थापक का नाम है एम एच हासन प्रेमजी। और देखिए जो आपका विप्रो कंपनी है, इसकी स्थापना 29 दिसंबर 1945 को की गई थी और वर्तमान में इसके मालिक हैं अजीम प्रेमजी। और विप्रो कंपनी का मुख्यालय कहाँ पे है? बेंगलुरु में। अगला है कि हाल ही में किस भारतीय ग्रैंड मास्टर ने स्पेन के कैस्टिले ला मांचा में जो है अड़तालीसवां ला रोडा इंटरनेशनल ओपन शतरंज टूर्नामेंट का खिताब जीता? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपके भारत के ग्रैंड मास्टर हैं, जिनका नाम आप डी गुकेश के नाम से याद करते हैं बार बार, तो डी गुकेश का पूरा नाम है डोम्माराजू गुकेश। और देखिए इस प्रतियोगिता में जो भारत के डोम्माराजू गुकेश यानी कि डी गुकेश हैं, इन्होंने जो है इजराइल के विक्टर मिखालेवस्की को हराकर जो है ये विजय हासिल की। और देखिए इस प्रतियोगिता में आर्मेनिया के जीएम हाइक यानी कि जो आपके ग्रैंड मास्टर हैं हाइक एम मार्टी रोसियन, ये साढ़े सात अंकों के साथ इस प्रतियोगिता में दूसरे स्थान पर हैं। और भारतीय ग्रैंड मास्टर रमेश बाबू प्रज्ञानंद तीसरे स्थान पर हैं और रौनक साधवानी जो है ये चौथे स्थान पर हैं। तो ये पहला स्थान ही इंपॉर्टेंट होता है, यानी कि जो विनर होता है उसी का नाम एग्जाम में पूछता है, दूसरे तीसरे चौथे का कभी कभी पूछता है, इसलिए मैंने पूरा बता दिया कि अगर पूछा जाए तो दिमाग में बनाए रखिएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में लंदन स्थित किस क्रिप्टो करेंसी ऋणदाता कंपनी ने दुनिया का पहला क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड लॉन्च करने के लिए वैश्विक भुगतान कंपनी मास्टर कार्ड के साथ हाथ मिलाया? तो देखिए अभी हाल ही में लंदन स्थित जो क्रिप्टो करेंसी ऋणदाता कंपनी है नेक्सो, ठीक है, नेक्सो ने जो है क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड लॉन्च करने के लिए मास्टर कार्ड के साथ समझौता किया है। देखिए जो आपका ये जो नया वाला क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड बनाया गया है कुछ इस प्रकार से दिखता है। तो इस कार्ड को न्यूनतम भुगतान या फिर मासिक या निष्क्रियता शुल्क की कोई आवश्यकता नहीं है। इसमें प्रति माह बीस हज़ार यूरो तक के लिए जो है कोई एफ एक्स शुल्क नहीं लगेगा और ये उन ग्राहकों के लिए ज़ीरो परसेंट ब्याज पर रहता है जो कि बीस परसेंट या उससे कम के लोन टू वैल्यू रेशियो को बनाए रखते हैं। सातवां प्रश्न कि हाल ही में किस स्थान पर भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का अनावरण किया गया है? तो देखिए प्लेस आपका गुजरात का गांधीनगर है। देखिए पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का मतलब है, पोर्टेबल का मतलब हो गया इसको आप पोर्ट कर सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर, कहीं भी रखकर इसको जो है एक तरीके से कहा जाए यूज़ कर सकते हैं।
देखिए, भारत में पहली पोर्टेबल जो सोलर रूफटॉप सिस्टम है उसका उद्घाटन अभी हाल ही में गुजरात के गांधीनगर में स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर परिसर में किया गया है। यानी कि इसको कहाँ पे स्थापित किया गया है? गांधीनगर के स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर परिसर में। और इस 10 फोटोवोल्टिक पीवी पोर्ट सिस्टम का निर्माण जो है नई दिल्ली स्थित सर्वोटेक पावर सिस्टम्स लिमिटेड के द्वारा किया गया है और जर्मन विकास एजेंसी ड्यूस गेसेलसाफ्ट फॉर इंटरनेशनल जूसा मेनर बीट द्वारा जो है इसको डिज़ाइन किया गया है। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस बैंक को पेमेंट सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन की श्रेणी के तहत वैश्विक सेलेंट मॉडल बैंक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो देखिए हाल ही में जो इंडस इंड बैंक है इसको जो है सम्मानित किया गया है सेलेंट मॉडल बैंक पुरस्कार से। किस श्रेणी में? पेमेंट सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन की श्रेणी में। और देखिए जो आपका इंडस इंड बैंक है इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरानवे में और इसका मुख्यालय आपका महाराष्ट्र के मुंबई में है। और वर्तमान में इसके एमडी और सीईओ हैं सुमंत कथपालिया और इसकी टैगलाइन है we make you feel richer. और नवा प्रश्न है कि एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो देखिए एल रूट सर्वर प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है राजस्थान। देखिए जो आपका एल रूट सर्वर है यह क्या चीज़? देखिए ये जो है सर्वर जो आपका है ये राजस्थान राज्य सरकार को अपनी प्रमुख डिजिटल सेवाएँ प्रदान करने और ई गवर्नेंस लागू करने में सहायता करेगा। और ये जो नई सुविधा है ये राज्य के इंटरनेट बुनियादी ढांचे को मजबूत करेगी तथा सभी इंटरनेट आधारित संचालन की लचीलापन और सुरक्षा में सुधार करने में भी सहायता करेगी। और देखिए राजस्थान राज्य की बात करें तो यहाँ के गवर्नर हैं वर्तमान में कलराज मिश्रा, कैपिटल जयपुर है। और देखिए जयपुर को गुलाबी शहर भी कहते हैं, यानी कि पिंक सिटी कहते हैं। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत। अगला है कि H D F C limited Abu Dhabi निवेश प्राधिकरण की सहायक कंपनी को H D F C capital advisers की कितने परसेंट हिस्सेदारी बेचेगी? तो देखिए एच डी एफ सी लिमिटेड ने भी हाल ही में घोषणा की थी कि ये जो है अबू धाबी निवेश प्राधिकरण की एक सहायक कंपनी है एच डी एफ सी, जिसको जो है ये H D F C capital advisers में टेन परसेंट हिस्सेदारी बेचेगी। और देखिए H D F C capital advisers की स्थापना कभी थी 2016 में और ये H D F C capital affordable real estate fund एक, दो और तीन की निवेश प्रबंधक है। और एच डी एफ सी कैपिटल के द्वारा प्रबंधित फंड के जरिए किफ़ायती और मध्यम आय वाली आवास परियोजनाओं को वित्त दिया जाता है। और देखिए बात करें अगर अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी की, यानी कि इस कंपनी को H D F C limited अपना दस परसेंट शेयर देगी, तो इसके जो सी यू एन का नाम है हामिद बिन जायद अल नाहयान और इनकी कंपनी जो है इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs. और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन अपडेट। देखिए आज के का पहला प्रश्न है कि विश्व यकृत दिवस कब मनाया गया, बताइए।
और अगला कि भारत के अगले थल सेना प्रमुख कौन होंगे बताइए। और तीसरा कि किस राज्य के संगीतकार प्रफुल्ल कर का हाल ही में निधन हो गया बताइए। चौथा कि हाल ही में किस शहर में हुनर हाट के चालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया बताइए। और पांचवा कि हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने किस शहर में दस दिवसीय राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा घटना प्रतिक्रिया अभ्यास का उद्घाटन किया है बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। का पहला प्रश्न है कि विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है, तो इसको हम सत्रह अप्रैल को मनाते हैं। और दूसरा था कि विश्व विरासत दिवस 2022 की थीम क्या थी, तो इसकी थीम थी धरोहर और जलवायु। और तीसरा था कि हाल ही में किसे एयर इंडिया असेट होल्डिंग के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, तो देखिए व्यक्ति आपके हैं विक्रम देवदत्त। और चौथा था कि हाल ही में किसने डेनमार्क के कोपेनहेगन में डेनिश ओपन स्विमिंग मीट में पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई का स्वर्ण पदक जीता है, तो देखिए व्यक्ति आपके हैं साजन प्रकाश। और पांचवा था कि हाल ही में भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु के विशेषज्ञों ने किस नदी के माइक्रोप्लास्टिक की खोज की है, तो ये देखिए कावेरी नदी में जो है अभी हाल ही में माइक्रोप्लास्टिक की खोज की गई है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।